Bromination, Nitration, Sulfonation, Diazonium Salts उसका General Formula क्या होता है, उसकी Methods of Preparation, Diazonium Salts कैसे बनते हैं ये सब कुछ जानने के लिए देखते रहे हैं ये पूरा का पूरा वीडियो Hello everybody, Welcome back to the channel I'm Harshal, आप देख रहे, Craving Engineers Let's Crave Now So First of All, We Have Electrophilic Substitution जिसमें हैं हमारे पास Bromination So Bromination में सब से पहले जो हमारा Aniline है Aniline will react with Bromine Water Br2-H2O के साथ वो react करेगा At Room Temperature, जिससे हमें White Precipitate मिलेंगे 2, 4, 6, Tri-Bromo Aniline के और 3 times HBR, Nitrogen Bromide वो separate हो जाएगा तो उसका एक बार हम reaction देख लेते हैं यह हो गया हमारा Aniline यहाँ पे NH2 प्लस 3 times Br2 विच विल रियक्ट्स टो गीव अस यहाँ पे तो NH2 होगा ही यहाँ पे एक बार हम यह थोड़ा सा एरो छोटा कर देते हैं उसका देते। विद एक पे सहएगा यहाँ कि यह थोगा चुप्वाआ पे एक जाएग से विदा़ा यहाँ प्लस टीवाँ गीवाँ 3 times HBR और इसका नाम है 2, 4, 6, 3, Bromo, Aniline, और यह 3 times hydrogen bromide, तो उसके पहले एक और चीज़ है, यह करने में एक problem आता है, electrophilic substitution करने में एक problem आता है, क्योंकि aromatic amines जो है, वो उनकी ज्यादा reactivity होती है, जिससे substitution जो होता है, वो ortho और paraposition पर होता है, as you can see, तो अगर हमें एक mono-substituted aniline derivative बनाना हो, जिसमें NH2 group control भी हो सके, जहां आमें उसे रखना हो वाहर रख सके, तो this can be done by protecting NH2 group जो है हमारा, by acetylation with acetic anhydride, ओके, then carrying the desired substituted followed by hydrolysis, hydrolysis तो हमें पर हम करेंगे ही, जिससे हमें substituted amine या फिर amide मिल सकता है, तो let us see, जिससे हमें सिर्फ और सिर्फ bromo-aniline मिले, aniline में से, 4 bromo-aniline, ओके, तो उसका reaction एक बार हम देख लेते हैं, करेंगे से, 4 bromo-aniline, जिससे हमें गए पार हमें एके, जिससे हमें, दन तो यहां पर एरो जाएंगे यहां पर फाइनल एरो डन तो सबसे पहले हमारे पास है एनिलीन यह रियक्ट करेगा विद CH3 CO for two times O जो की पिरिडीन के साथ भी रियक्ट करेगा next it will react with BR2 CH3 COH और यहां पर है N CCH3 पर O करना है पर कैसे करें okay C double bond O dash CH3 dash H okay and it will again react C CH3 यहां पर फिर से डबर पांड O यहां पर H done and this will again hydrolysis होगा H plus यहां फिर O H minus के साथ to give us NH2 यहां पर BR4 bromo aniline done तो हमारा यह reaction भी complete हो गया so now we are moving to the nitrogen okay तो nitrogen में हम direct nitrogen करेंगे aniline का जिससे हमें और थो पैरा और मेठा चारों की तीनों की तीनों पोजिशन्स पे मिलने वाला है तो चलिए अब इसके reactions देख लेते हैं बेंजीन के ऊपर NH2 विच्विल रियक्ट बहुत सारी चीजों के साथ रियक्ट करेंगा जैसे की HNO3, H2SO4 and add the temperature of 288 kelvins जिसमें तीन प्रोडक्ट मिलेंगे हमें एक और थो पे, एक मैटा पे और एक पैरा पे तीनों के तीनों के बेंजीन ड्रा कर देते हैं यहां पे NO2 यहां पे NO2 यहां पे NO2 एक बर आगा, सॉरी यहां पे NO2 and again the NH2 यहां पे NO2 बट इसमें कंडीशन है, इसमें एक कंडीशन है कि यह जो है वह है 51% यह है, ओके यह है 47% and यह बिचारा 2% ओके तो NH2 ग्रूप को प्रोटेक्ट करेंगे by acetylylation with acetic anhydride तो जिससे हमें पेरा पे नाइट्रो डेरिवेटिव मिल सके as a major product तो इसका भी एक extra reaction है जो हम देख रहते हैं सबसे पहले हमारे पास है यह बन्ह2 जो हमारे प्रोटे चश्च जो हमारे चड़े तो रहते लिए पैट बन्ह2 बन्ह2 you to give us an edge or CH 30 mhco ch3 sorry and it's CO, CH3 which will react with HNO3, H2SO4 288 Kelvin to give us and it's CO COCH3 done and here NO2 I remember I had something wrong so this is the same thing and here one thing is different I will correct here and here or H plus or H minus no I don't know I don't know I don't know I don't know we love nitro aniline in it's D an odd done P nitro aniline down next स्टस्टप इस सिल्फोनेश्ट तो स्टाइशन में एनलीन रियक्ट करेगा with parade conform अच्ड विलेगा इस से हमें मिलेगा लिए पर दिग corazón based ूप करेंगे इस फिर वोज विटर आयन में भी चनवार्ट हो सकता है तो फटाफ़ती रियक्शन भी देख लेते हैं बेंजीन के उपहर नहीं चुटू विच बाइट विच विच विश्ट विच लेक्ट विट इच दो एस ओफोर तो गीव उस ओ-ओ-ओ पी रेजर करते हैं बन नहीं एच एस ओफो माइनस एंड फाइनल प्रोडक्ट उसको हम हीट करेगे तो हम मिलेगा 453C473K तो हम मिलेगा NH2 and SO3H which is called Sulfanilic Acid ओके which can be formed as a zwitter iron तो इसमें difference कुछ ज्यादा नहीं होगा वैसे just a minute थोड़ा उपर ड्रॉ करते हैं done and यहाँ पर simply NH3 हो जाएगा with positive charge and यहाँ पर SO3 minus negative charge and this is our zwitter iron zwitter iron so इसका भी एक extra case नहीं है so now we are talking about diazonium salts so diazonium salts क्या होते हैं तो basically उसका एक जो जनरल फॉर्मिला है वह है R N2 plus just a minute R N2 plus X minus here X equals to CL minus BR minus HSO4 minus BF4 minus and etc ओके जिन में हम suffix add करेंगे diazonium to the name of the parent hydrocarbon जिससे हमें name मिलेगा जैसे की diazonium group का name मिलेगा जैसे की हमारे पास है C6 H5 N2 plus CL minus इसका नाम है benzene diazonium chloride फिर यह है C6 H5 N2 plus H H SO4 minus HSO4 minus इसका नाम है benzene diazonium nitrogen sulfate सो वैसे हो सकता है जो जो प्राइमारी एलिफेटिक अमाइन्स जो है प्राइमारी एलिफेटिक अमाइन्स जो है वो हाइली unstable होते है अलकाइल diazonium salts के मुका ले सो जो प्राइमरी एलिफेटिक अमाइन्स होते है वो arine diazonium salts form करते है जो की होते है stable for a short time at low temperatures जैसे 273 278 Kelvin तो जो resonance होता है उसके उपर से हम उनका structures को explain कर सकते है and here we come to the methods of preparation तो benzene benzene जो nitrous acid होगा वो produced होगा reaction mixture के अंदर जो जिससे sodium nitric with hydrogen hydrochloric acid के साथ जो conversion होगा primary alimatic amine कहें तो diazonium salts उसे हम कहेंगे di azotization di azotization okay explain di azotization what is di azotization okay तो जिससे stability की वाइ instability की वाजासे di azonym salt है वो generally store नहीं किये जाते immediately after the preparation तो इसका बहुत अच्छा सा छोटा सा reaction है वो देख लेते हैं हम plus Na No2 plus 2 HCl done and it will react 273 C278 Kelvin temperature के सा react होगा which will give us C6 H5 N2 plus Cl minus plus NaCl plus 2 H2O यह है Benzene Diazonium Chloride इसकी बात हो रही है and हुआ मिल गया next is properties तो जब Benzene Diazonium Chloride है वो कलरलेस क्रिस्टलीन solid होता है वो solubile होता है in the water and stable in the cold but वो react करेगा with water जब वो warm होगा ना ज्यादा cold ना ज्यादा गरम तो वो decomposes easily हो जाता है in the dry state Benzene Diazonium Floroborate is a water insoluble and stable at room temporary chair next are the chemical reactions जो हम I guess next time देखेंगे क्योंकि बहुत सारे reactions है और important also बहुत बड़े-बड़े reactions भी है and फिर हमारे पास आएगा importance of diasonium salts sorry diasonium salts in synthesis of aromatic compounds जो theoretical है so we can do that तो आज का वीडियो यहीपे ही end करते है तो अगर आप अभी तक इस वीडियो पर बैठे हो तो कही ना कही आपको इस वीडियो interesting या फिर informative या फिर आपके लिए helpful लगा है तो इस वीडियो को like कर दीजिए share कर दीजिए अपने friends के साथ जिससे उनकी भी help हो सकते है आपके अच्छा-च्छा friends को share कीजिए आपके doubts clear हो सकते है इन चुनिंदा topics के अंदर छोटे-छोटे easy-easy topics के अंदर जिससे आपको भी help हो सकती है और subscribe कर दीजिए bell notification बाजू में आएगा तो उसको all पर set कर दीजिए ताकि हम जब भी venus day saturday video रखे या फिर कोई भी live stream करे तो आपको तुरंत ही notification आजाए आप क्लिक करें और सीदे वीडियो गंदर आजाओगे तो आप comment ढूंदा नहीं पड़ेगा that would be easy for you and us also तो आज के लिए बस मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई